तो ये वीडियो सब लोगों के लिए जो कैनड़ा जाने का ड्रीम रखते हैं और जो कैनड़ा जाना चाहते थे बट उनसे आइलेट्स नहीं हो पारी थी तो कैनड़ा के तरफ से बहुत ही अच्छी न्यूस आ चुकी है वर्क परमेट के रिगार्डिंग के आप वर्क परमेट अपलाई कर सकते हो और वो भी विडाउट आइलेट्स अगर आपसे आइलेट्स नहीं हो रही तो आपको घबराने के जुरूरत नहीं है तो कैनड़ा में वर्क परमेट अविलेबल है तो इसके बारे में हम डिटेल मे में बात करेंगे कौनखान सी काटगरी में वड़ अवड़ेबल है और वह आप कहां से और कैसे अपलाई कर सकते हो तो वीडियो स्टार्ट करते हैं हाँ जी तो बात करते हैं Canada work permit के बारे में Canada से नई जो अपडेट आ रही है work permit के लिए Canada को बहुत सारे जो जिनके पास कोई चाहें वह किसी भी field में हो और जो किस जिनके पास कोई स्किल नहीं है और वह भी वह प्रमेट अप्लाई कर सकते हैं तो हम पहले बात करते हैं स्किल्सक्राइब में कौन-कौन से यहПरमेट आ रहे हैं तो उसके बारे में हम ठोड़ा डिसकस करेंगे तो सबसे पहला जो है जो सबका पंजाब में तो मुसलि मुझे बादा है कि जाना تर्बचे जी जाना है कि कैना जाना 다 fait ट्रक के शखीम है जो ट्रक चलाना जानते हैं और ट्रक वीजा अपलाई करना चाहते हैं ट्रक वीजा तो उनके लिए है यह त्रक विजव कुभर वीजा है वह ट्रक कि अवेलेबल हैं अगर आपको ट्रक का एक्सपिरियंस है आपके पास है और आपकी तो की क्वालिविविशन जो है 12 है और आप मीनिमम मेंट जो साड़े पांच ले सकते हो ठीके तो आप ट्रकिंग वीजा अपलाई कर सकते हो तो वीजा आपका वॉर्क पर में पेट राइवरी कर सकते हो अगर आप यह सारी रिगवर्मेंट पूरी करते हो आपकी एज आपके बैंस को आइलर्स के और आपका जो है एकस्पिरियेंस आपके पास हैवी ट्राइवरी लाइसेंस होना चाहिए तो यह हो गया ट्रकिंग का और दूसरा है जो आपके पास कोई भी और अधर स्किल है फॉर एक्जामपल आप शेफ हो आप के पास एक्सपीरियंस है अगर आप स्किल बेस पर्मेंट लेना चाहते हो कैनडा का कि जिसमें आपकी स्किल के अकॉर्डिंग आपके टैलेंट के अकॉर्डिंग आपको वर्क की जद आपको मैंड जो है कि सागे और चाहिए सकते हो कि मैंनद के ओपर है आपके सिकस पर आते हैं सेनम आते हैं और आपके मैंनेदकæों आप मीनिमर्ड के पास nursing का experience है तो nursing jobs भी Canada में available है तो कोई घबराने वाली जरूरत नहीं है अभी almost हर category में work permit जो है वो available है तो वो कहां से करना है कैसे करना है इंडिया में agent कौन कर रहा है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा तो यह रही आपका स्केल बेस वर्क परमेट जो कैटेगरीज है जैसे प्लंबर हो गया इलेक्ट्रीशन हो गया आइटी हो गया अगेर में रपीड कर रहा हूं और नर्सिंग के हो गए ट्रकिंग हो गए ठीक है यह स्केल बेस परमेट आजाते हैं इनके लिए आलस रिकॉर्ट है बट अभी बात करते हैं कि जो आइलेट्स नहीं कर सकते उनके लिए क्या रहेगा जो कैंडिडेट्स आइलेट्स नहीं कर सकते जिनको आइलेट्स की कोई समझ नहीं है तो उनका क्या है कि वो without IELTS work permit apply कर सकते हैं बट उनमें category क्या आएगी वो agriculture में apply कर सकते हैं जी हाँ आप agriculture में work permit अपना apply कर सकते हो इंडिया से directly उसके लिए IELTS आपके required नहीं है अगर हाँ आप IELTS कर सकते हो तो best है अगर नहीं कर सकते तो भी कोई problem नहीं है आपका agriculture में आपका work permit apply हो ज education जो है वो 10th होनी चाहिए बट आपको थोड़ी बहुत आपको English की स्वाज होनी चाहिए ऐसा नहीं है कि आपको English बिलकुल भी आती है और आप जो है वो दसमी भी पास नहीं है जा आपकी clear नहीं है ऐसा नहीं हो पाएगा आपका जो रहेगा आप minimum 10th होनी चाहिए ठीक है clear हो पास का बहुत हो चाहिए उसके बाद आपके पास इंडिया मे Casey का करते है उनको पता हो होता है कि जो से कर सकते हो सबसे पहले आप 10 पास होने चाहिए आपके बात Claire होना चाहिए और और आपकी जो एज है वो एज लिमट आपकी सेम रहेगी वो 21 से लेके आप 36-40 तक आप कर सकते हो अप्लाई तो वर्क मामट की जो सैलरी पेकेज होता है जो ज़्यादा तर बचे यही पूछते हैं कि सैलरी गया मिलेगी भई आपका सैलरी का ऐसे कोई भी फाइद नहीं बता सकता क्या कि आपको कितनी सेलरी मिलेगी सैलरी जो होती है आप के सबस्कार्द के लिख यह पार्ब आप कर सकते हो आप एक साल के बाद अपनी कि अपनी अपलाई लिक चार्द पहर कर सकते हो अप बर्क मगर्ब рад, पिको आप रसकते हैं element इंद तो आप बहुत अच्छा golden time है अगर आप Canada का dream रखते हो work permit के लिए जाने का तो यह बहुत अच्छा time है आप इस time को waste मत करना जल्दी से अपना decision मना के अगर कहीं help चाहिए किसी agent की help चाहिए कि इंडिया से कौन कर रहा है तो मैंने पहले भी inform किया था इस वीडियो में दोबारा फिर आपको inform कर रहा हूं कि इंडिया से success की overseas है time का description में लिंक भी देदूँगा success की overseas है जो अभी यह work permit सारे deal कर रहे हैं जिन में यॉर्प work permit भी वह deal कर रहे हैं और Canada work permit भी वह deal कर रहे हैं तो आप उनसे मिल सकते हो और free में अपनी file के assessment करवा सकते हो तो वह आपको सारी guidance step by step क् work permit आपको मिलेगा वह सारा आपको guide कर सकते हैं तो यह वीडियो सिर्फ और सिर्फ Canada work permit को explain करने के लिए थी तो आप कोई भी field में जाना चाहते हो तो आप एक बार जुरूर अपनी file जो है वह assess करवा सकते हो वह आपके उपर है आप कहीं और से भी करवा सकते हो ऐसा कोई issue न comment को detail में mention करो detail में वीडियो बनाओ तो वो वीडियो भी जल्दी आने वाली है तो बेल आइकन को push कर देना और जल्दी से जल्दी चैनल को subscribe कर देना मिल दें next video में thank you